Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। इस तरीके के doormat, floor mat, carpet आप कुछ भी बना सकते हो पुराने कपड़ों से। देखिए पुराने कपड़े सभी के पास होते हैं और इस तरीके के डोरमेट अगर मार्केट से लेते हैं तो बहुत महंगे मिलते हैं। तो इसको बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे, वॉशेबल भी रहेगा। चलिए बनाना सीखते हैं। मैंने यहाँ पे पुरानी पैंट का यूज़ किया है, कुछ जगहों पे पुरानी शलवार का, कुर्ते का, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल आसान तरीका। बेस के लिए हमेशा की तरह मैंने डेनिम का यूज़ किया है। डेनिम मजबूत भी रहता है और स्लिप नहीं करता। अगर डोरमेट बनाते हो आप तो स्लिप भी नहीं करता फ्लोर पे। तो मैंने सारी कटिंग कर ली है, सारी तैयारी कर ली डोरमेट के लिए।
जो पिंक कलर
तो जी आप स्ट्रिप देख रहे हो, ये पुरानी शलवार कुर्ते से मैंने कट किया है और ये पैंट जो दिखाया था अभी पुरानी, उसको से मैंने कट किया है। ये 4.5 इंच के तकरीबन इसकी विड्थ है। लेंथ आप डोरमेट के हिसाब से रखोगे जितना आपको बड़ा बनाना है। तो बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही बेसिक ट्रिक बताया है मैंने। इससे आप बड़े साइज़ में, छोटे साइज़ में बना सकते हैं। कोई पुरानी फोम हो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार देख लेते हैं। बेस लिया है मैंने 18 इंच और ऐसे विड्थ है इसकी 13.5 इंच। इसके बराबर मैं डोरमेट बना रही हूँ इसी साइज़ में। बेस को मैंने उल्टा कर लिया है। उल्टे साइड से हम बनाएंगे ताकि जो डेनिम का सीधा साइड होगा वो बाहर से देखने में अच्छा लगे। एक अंदाज़ा लेते हैं, स्टार्टिंग से फोम रख लिया है, उसके ऊपर जो पैंट पीस से कट किया था विड्थ वाला 4.5 इंच की जो मैंने ये पैंट पीस से कट किया था, ऐसे रखते हुए आप निशान लगा लेंगे। तो एक एवरेज लेके चलना है कि कितने पर ये हमारा पूरा सेटअप बैठ जाएगा। तो 4.5 इंच पर मैं निशान लगा रही हूँ। तो इस साइड से 4.5 इंच पर निशान लगा है और इस साइड से भी 4.5 इंच पर निशान लगा लेंगे। दोनों साइड से निशान लग चुका है। अब बीच वाला हमारा ये पार्ट बच गया है, इसको थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं पहले, निशान हमारा कैमरे में कैप्चर नहीं हो रहा अच्छे से। तो यहाँ देखिए ये 2.5 इंच पर निशान लगाया दोनों साइड से मैंने, दोनों साइड से मैंने 2.5 इंच पर निशान लगा लिया है। बीच वाला हिस्सा बच रहा है। तो देखिए जहाँ पर निशान ख़त्म हुआ ना 2.5 इंच वाला, वहाँ पे कपड़े की पट्टी को फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद हम इस पर सिलाई करेंगे। तो देखिए दो निशान है यहाँ पे, इसके बीच में ही हमें गुलाबी वाली जो पट्टी है पिंक वाली, इसको हमें फिल करना है। फोल्ड कर लिया, फोल्डेड साइड हमारी राइट साइड में है और लेफ़्ट साइड की तरफ सारा मार्जिन है रफ साइड वाला। तो इस तरीके से सिंपल हमें सिलाई लगानी है और ऊपर नीचे की तरफ जो कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे हम बाद में कट कर लेंगे। जो 2.5 इंच वाला निशान लगाया है मैंने, उसे पूरी पिंक वाली पट्टी से ऐसे फिल कर लेंगे। देखिए मार्जिन को छोड़ देना है, इस मार्जिन के ऊपर डबल पट्टी फिर फोल्ड करनी है और उसके ऊपर रखते हुए हमें पूरे पर सिलाई लगाना है। सिर्फ सीधी सीधी सिलाइयाँ लगानी है। तो जिनको ज़्यादा सिलाई वगैरह नहीं आता, सिर्फ सिंपल सिलाई लगानी आती सीधी सीधी, वो भी इसको बना लेगा। बहुत ईजी तरीका है। तो ये जो पिंक वाली पट्टी को मैं फोल्ड करके लगा रही हूँ ना, इस प्रोसेस को फॉलो करना है पूरा। जहाँ तक 2.5 इंच पर निशान लगाया था, देखिए फोल्डेड साइड इस तरीके से हमारा पैटर्न बनता जाएगा। तो इसी तरीके से पूरा हमें कवर कर लेना है 2.5 इंच तक जहाँ पर निशान लगाया था, बस वहाँ तक।
तो ये देखिए इस तरीके से हमारा पैटर्न बनता जाएगा। यहाँ तक मुझे पूरा फिल कर लेना है। तो यहाँ देखिए मैंने पूरा फिल कर लिया है। ये देखिए जो रफ साइड है ना, यहाँ पे ये हमारा दब जाएगा। तो इस तरीके से फोम शीट लिया है। ऊपर ही जो पैंट वाला कपड़ा कट किया था पुरानी पैंट से 4.5 इंच की विड्थ वाला, इसको रख लेंगे। तो पैंट पीस का जो कपड़ा है ये थोड़ा बढ़ा हुआ है, फोम की विड्थ थोड़ी सी कम है। तो अभी पहले दो पिन लगा के हम इसको सिक्योर कर लेंगे ताकि ये हिले ना। अभी बताती हूँ क्या करना है। फोम देखिए हमारी कपड़े से थोड़ी सी कम है, तो कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करना है, यानी फोम के अंदर चला जाए और उसको जो ये पिंक वाली पट्टी का मार्जिन है रफ वाला, उसके ऊपर रखना है। ये देखिए अभी दिखाती हूँ। ये देखिए पूरा पैटर्न बन गया है हमारा। तो पीछे की तरफ पिंक पट्टी का जो रफ साइड दिख रहा है आपको, ये ये हमारा दब जाएगा बहुत ही फिनिशिंग के साथ। अच्छे से सेट कर लीजिए हाथों से। देखिए कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है, फोम हमारी अंदर की तरफ है, हाफ इंच कम है फोम, तो उसको अंदर की तरफ ऐसे कपड़े को फोल्ड कर लिया मैंने और मार्जिन के ऊपर रख लेंगे। जो पिंक वाली पट्टी का रफ मार्जिन है उस पर रखते हुए ऐसे सीधी सिलाई लगाना है। तो रफ साइड देखिए दबता जाएगा और जो ये पुरानी पैंट से कपड़े को पट्टी को कट किया है ना, बहुत ही फ्लफ़ी बनेगा क्योंकि हमारी अंदर फोम पड़ी हुई है। आपके पास फोम शीट नहीं है तो आप जो दुपट्टे होते हैं सॉफ्ट दुपट्टे शिफॉन के, उसे तीन चार लेयर में कर लीजिए। पाँच छः लेयर तक आपकी मशीन इजली चल जाएगी। आराम से फोल्ड कर लीजिए इसी के बराबर और पैंट पीस के कपड़े को रख के आप सिलाई लगा लीजिए। तो तीनों तरफ से बाकी सिलाई लगा लेती हूँ क्योंकि एक साइड से सिर्फ सिलाई लगाई है, तीन साइड से ओपन था, तो इसे भी सिलाई लगा के हम इस अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। अब जितना भी रफ साइड दिख रहा है बढ़ा हुआ, इसे हम एक बराबर से कट कर लेंगे। तो देखिए इस साइड बिल्कुल फिनिशिंग से हमारा पैटर्न बन चुका है। सेम तरीके से हम दूसरे साइड बनाएंगे। जो ये 2.5 इंच का एरिया है ना, इसे भी हम पिंक पट्टी से कवर करेंगे। अब की फोल्डेड साइड लेफ्ट साइड की तरफ है, तो दोनों पट्टियों की जो फोल्डेड साइड है ना, वो आपस की तरफ रहेगा, तभी हमारा पैटर्न उभर के आएगा। अब इस तरीके से डबल फोल्ड कर लिए, जैसे मैंने पहली वाली पट्टी से बनाया था पैटर्न, सेम तरीके से हम दूसरे साइड बना लेंगे। दोबारा से मैंने पट्टी ली है पिंक वाली, इसे डबल फोल्ड कर लेंगे। फोल्डेड साइड हमारी एक तरफ से लगती जाएगी और रफ साइड एक तरफ चला जाएगा। तो जैसे पहले मैंने स्टिच किया है, पैटर्न बनाया है पिंक वाला, सेम तरीके से हम दूसरे साइड बना लेंगे। तो 2.5 इंच का जो एरिया है ये कवर हो जाएगा पूरा। एक्स्ट्रा जो है उसे बाद में कट कर लेंगे।
तो ऐसे ही हमें पूरा कवर कर लेना है 2.5 इंच का एरिया। देखिए मैंने पूरा कवर कर लिया है। अब जो रफ साइड दिख रहा है आपको ये दब जाएगा। जैसे पहले किया था उसी तरीके से फोम शीट ले लेंगे। ऊपर ये पैंट वाला कपड़ा जो लिया था 4.5 इंच विड्थ वाला, इसे रख लेंगे। तो मैंने 4.5 इंच अपने हिसाब से लिए, जितना बड़ा मैं डोरमेट बना रही हूँ। आप अगर बड़े साइज़ में बनाइएगा तो अपने हिसाब से लीजिएगा उसको कि कितना बड़ा लेना है। ये देखिए रफ साइड भी हमारा दब जाएगा और फोम के साथ कपड़ा भी अंदर की तरफ चला जाएगा, तो रफ साइड बिल्कुल दिखता ही नहीं है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनता है। डबल पिन से इसको सिक्योर कर लेंगे। पिन करने के बाद देखिए फोम हमारी थोड़ी कम रहती है ताकि कपड़ा हमारा अंदर की तरफ चला जाए। अब रफ साइड पे इस तरीके से दबाते हुए हम सिलाई करेंगे। तो देखिए कपड़े की पट्टी से फोम हमारी कम है, वो अंदर की तरफ चली जाएगी और कपड़ा फोम के अंदर फोल्ड हो जाएगा। तो कपड़ा भी अंदर फोल्ड हो जाएगा फोम के और जो रफ साइड है वो भी दब जाती है। तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा पूरे पर सिलाई भी लग जाती है। देखिए इस तरीके से सिलाई लग गई, पिन को निकाल लिया। अब चारों तरफ एक बार सिलाई लगा लीजिए, तीन साइड से इसको और पैक कर लीजिए, क्योंकि एक साइड से तो हमारी सिलाई लग चुकी है, बाकी तीन साइड अभी खुली हुई है। इन तीन साइड से भी हम सिलाई लगा लेंगे। हाथों से रिंकल को सेट करते जाइए, रिंकल नहीं आना चाहिए ताकि खूबसूरत लगे देखने में। मैंने सिलाई लगा ली। अब जो एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ है इसे हम कट कर लेंगे। ये तो दोनों साइडों से हमारा पैटर्न तैयार हो चुका है। अब बीच वाला स्पेस रह गया है यहाँ जहाँ पे हमको फोम लगाना है। बीच में भी देखिए इस तरीके से फोम रख के देख लेंगे कितना बड़ा लगेगा। इसके बाद ऊपर से पैंट पीस का कपड़ा लिया है मैंने, 4.5 इंच विड्थ है इसकी। अंदर की तरफ इसे फोल्ड कर लेंगे और देखिए जो पट्टी है पिंक वाली, फोल्डेड साइड का जो पैटर्न डिज़ाइन आ रहा था उसको भी हल्का सा हाथों से उठा लीजिए ताकि सिलाई जो है हमारी अंदर की तरफ दिखे, बाहर से ना दिखे। अच्छे से पहले पिन अप कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने पिन कर लिया। पिन करने के बाद देखिए आपको सिलाई लगाना है और हाथों से रिंकल सेट करते जाइए बार बार। सिलाई भी आपकी दिखनी नहीं चाहिए, यही फिनिशिंग है इस डोरमेट की। तो जो पिंक वाली पट्टी से पैटर्न बना था फोल्डेड साइड वाली, उसके अंदर हमारी सिलाई दब चुकी है, तो कहीं से कोई सिलाई नहीं दिख रही है और बहुत ही फिनिशिंग और खूबसूरत हमारा ये डोरमेट बनता है। अब दूसरे साइड से भी मैंने पलट लिया है, डायरेक्शन चेंज कर लिया है। अब इस तरीके से फोल्ड कर लिया मैंने, फोम के अंदर चला गया फोल्डेड साइड और सिलाई जो है हमारी फोल्डेड साइड जो पिंक वाली पट्टी ना उससे दब जाएगी। तो ये हमारा पूरा डोरमेट कंप्लीट हो चुका। पिन को निकाल लिया। चारों तरफ से अब एक बराबर से कटिंग कर लीजिए, जितना भी एक्स्ट्रा है वो कट हो जाना चाहिए। कट होने के बाद देखिए इसके चारों तरफ हम बॉर्डर से फिनिश करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 4 इंच की पट्टी ली है, उल्टे साइड से लगाना शुरू कर रही हूँ। डबल फुट का गैप लेंगे हम, सिंगल फुट का नहीं लेंगे, डबल फुट का गैप ले लीजिए। इसके बाद पूरे पर सिलाई लगा लीजिए। सिलाई करते हम जब नीचे आएंगे तो एक्स्ट्रा कट करेंगे, इतना रखेंगे कि अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। पूरे पर सिलाई लगा लिया मैंने। सिलाई लगाने के बाद देखिए इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद हम इसको डबल फोल्ड करेंगे।
एक बराबर से हमारा बॉर्डर लगता जाएगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ पूरे पर सिलाई लगा लीजिए। तो जैसे मैंने इस साइड बॉर्डर लगाया है, सेम तरीके से हम बाकी तीनों साइड भी बॉर्डर को अटैच कर लेंगे। इन तीनों साइड भी हमें सेम तरीके से लगाना है। तो यहाँ खूबसूरत सा डोरमेट हमारा बनके तैयार हो चुका है। वॉशेबल भी है, सॉफ्ट भी है और डोरमेट वाली सारी क्वालिटीज़ हैं। सॉफ्ट के साथ साथ ये हमारा बिल्कुल भी फ्लोर पे स्लिप नहीं करेगा। तो इस तरीके से खूबसूरत सा आसान सा हमारा ये डोरमेट बनके तैयार हो चुका है। आप इसे बड़े साइज़ में, छोटे साइज़, किसी भी साइज़ बनाइए, ये साइज़ बिल्कुल परफेक्ट है डोरमेट के हिसाब से। बहुत ही खूबसूरत हमारा डोरमेट बना है। सबसे अच्छी बात है ये ज़ीरो कॉस्ट पे बना है, पुराने कपड़ों से बनाया है मैंने। और जिनको सिलाइयाँ बहुत ज़्यादा करनी नहीं आती, सिंपल सिंपल सिलाइयाँ लगानी आती सीधी सीधी, वो भी इसको बना लेगा। वॉशेबल भी है। I hope मेरा ये आइडिया भी आपको पसंद आया होगा। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट आइडिया की तरफ।
इसके लिए हम लेंगे पहले बॉटल का मेज़रमेंट। तो आपको जिस भी बॉटल का बनाना है उसकी लेंथ लीजिएगा। ये इलेवन इंच है तो मैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव तक लूँगी और विड्थ है इसकी ट्वेल्व इंच, ठीक है, मार्जिन के साथ। इसको भी मैं ट्वेल्व पॉइंट फाइव लूँगी। तो मैंने दो पीस रेडी किए हैं। मेन फैब्रिक है, नीचे लाइनिंग है, बीच में आप पार्सल के जो पैकेट आते हैं वो बहुत मजबूत होते हैं, वो ले सकते हो या प्लास्टिक शीट। तो मैंने दो पीस ऐसे रेडी कर लिए हैं। तो एक बार बॉटल को रख के देखेंगे कि इसका मेज़रमेंट्स ठीक आ रहा है या नहीं। तो बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। तो अब हम बनाएंगे इसके लिए फ्लैप। तो फ्लैप के जो ऊपर की लेंथ है, मतलब बढ़ा बढ़ी हुई लेंथ, इसको आप फाइव इंच तक ले सकते हो। बाकी विड्थ जो है इसी पार्ट के हिसाब से लोगे। और इसको पतला पतला ऐसे फोल्ड करके हम स्टिच कर लेंगे चारों तरफ से। ये देखिए इस तरीके से दो फोल्ड करेंगे और चारों तरफ से फोल्ड कर लेंगे। तो मैंने दो पट्टियाँ इस तरीके से स्टिच करके इसके बराबर रेडी की है और डेढ़ इंच की तकरीबन ये पट्टी ली है। इसको सिंपल पाइपिंग से फिनिश कर लेंगे तो सारे रफ एज हमारे छुप जाएंगे। देखिए मैंने सिंपल पट्टी से फिनिश कर लिया और नीचे से भी ग्रीन पट्टी लगाई है जो, इसको भी फिनिश कर लिया, मतलब चारों तरफ से फिनिश कर लिया है। ये दो फ्लैप बने हैं, इसके अकॉर्डिंग लेंथ लेंगे हम, इसको स्टिच करेंगे और ऊपर करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। दूसरे पार्ट में भी इसको ऐसे स्टिच करना, पलट के टॉप स्टिच लगा लेना है। तो ये मैंने रेडी कर लिया दो पल्ले। ये देखिए कोई रफ एज नहीं है इसमें। अब इसको एक के ऊपर एक रख लेंगे ऐसे, सारे कॉर्नर मिला लेंगे अच्छे से। यहाँ से पकड़ के यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हमें स्टिच करना है, यहाँ से यहाँ तक स्टिच करना है, दोनों साइड स्टिच कर लेना है। तो मैंने दोनों साइड स्टिच कर लिया। अब ये डेढ़ इंच की पट्टी है, मतलब फोल्ड करके चारों तरफ से, कहीं भी कोई रफेज नहीं है इसमें। तकरीबन डेढ़ इंच की पट्टी मैंने बना ली है इसको फोल्ड करके, सब स्टिच कर लिया किनारे से। अब इसको सेंटर से नीचे, मतलब जहाँ से बॉटल स्टार्ट होगी यहाँ पे हमें सिंपली इसको स्टिच कर लेना है।
दूसरे साइड भी हमें देखिए यहाँ पर स्टिच करना है, यहाँ पे ऐसे हम स्टिच कर लेंगे। तो स्टिच भी हमें सिर्फ लंबाई में ही करना है, साइडों से नहीं करना है। ये देखिए एक पट्टी यहाँ लगाई, एक पट्टी यहाँ लगाई। ये जो साइड है यहाँ से हम डोरी डालेंगे, ये तो यहाँ से स्टिच नहीं करेंगे। ये देखिए अब नीचे से भी सिलाई लगा लेंगे। ये जो खुला वाला पार्ट है बॉटम, इसको भी स्टिच कर लिया मैंने। ये उल्टी साइड है, वैसे हम इसमें हाथ डालेंगे और यहाँ पे बना लेंगे कॉर्नर ऐसे। तो ये ट्रायंगुलर शेप में आ गया। दो इंच पे मेज़रमेंट लेंगे और निशान लगा लेंगे, स्ट्रेट लाइन खींचेंगे और जो स्ट्रेट लाइन खींच रहे हैं बस इसी पे ही हम स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। दूसरे साइड भी हम ऐसे ही मेज़रमेंट लेंगे, दो इंच पर निशान लगाएंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। जहाँ लाइन ड्रॉ किया है वहीं पे स्टिच कर लेंगे। जो कॉर्नर था वो मैंने काट लिया और काटने के बाद आप चाहो तो इसको पाइपिंग से फिनिश कर सकते हो, पर मुझे ज़रूरत नहीं लग रही थी, ऐसे ही फिनिशिंग थी। देखिए हमारा बॉटम बन गया और बिल्कुल नीटली खड़ा हो जा रहा है और वाटर प्रूफ है, बहुत सुंदर है। मैंने कपड़े की डोरी बना ली है और इसको एक साइड से इंसर्ट करेंगे। जैसे पोटली बैग में हम डोरी डालते हैं ना, एक साइड निकाल के दूसरे साइड निकालते हैं, बिल्कुल उसी प्रोसीजर में हमें ये डोरी डालनी है। नॉट लगा देंगे। अब दूसरे साइड से फिर हम डोरी डालेंगे और पूरी डोरी डालते उसी एंड से निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी बॉटल अच्छे से इंसर्ट हो गई और बहुत सुंदर ये हमारा पीस बन के रेडी हो गया है। अब ये नॉट देखने में अच्छी नहीं लग रही ऊपर के साइड, तो क्या करेंगे, जैसे हम सलवार में जब नरा डालते हैं ना तो नॉट को अंदर कर लेते हैं, सेम उसी तरीके से इसको हम अच्छे से फोर्स लगाते हुए ऐसे खींचेंगे और नॉट को नीचे कर लेंगे। ये देखिए, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.